जय हिंद स्टूडेंट, PQRS से आपके एग्जाम में क्वेश्चन निश्चित तौर पर पूछा जाता है। तो इस वीडियो में ट्रिक के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि कैसे बहुत ही आसानी से आप PQRS वाले क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, ये इतना आसान होता है कि थोड़ी सी प्रैक्टिस करके आप अपना एक नंबर फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा ग्रामर का रूल और बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं होती। इसमें सिर्फ कॉमन सेंस लगाना होता है कि किस वर्ड के बाद कौन सा वर्ड आना चाहिए या किस सब्जेक्ट के बाद कौन सा, अ, हेल्पिंग वर्ब आना चाहिए। ऐसे अपने से आप सेट करके देख सकते हैं। आइए हम कुछ तरीके बताते हैं, उस तरीका पर अगर आप और भी प्रैक्टिस कर लेंगे अपने से तो आप बिल्कुल, अ, इस नंबर को फिक्स कर पाएंगे। हम यहाँ पर कुछ प्रैक्टिस आपको करा रहे हैं और इसी आधार पर आप जितने भी आपके पास PQRS आएंगे एग्ज़ाम में आप उनको सॉल्व कर पाएंगे। जैसे कि पहला आपके सामने दिया हुआ है it is foolish. अब उसके बाद PQRS है, आपको एक सीक्वेंस में रखना है कि कौन सा सीक्वेंस कौन सा क्रम सही होगा। आप अपने से थोड़ा सा कोशिश कर लीजिए, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। देखिए, अगर यहाँ पर अगर समझा जाए कि it is foolish, ये तो ठीक है। अब इसके बाद क्या आएगा वो तो अलग बात है। एक चीज़ यहाँ पर देखिए, यहाँ पर छोटा-छोटा क्लू आपको देखना होता है। एक क्लू अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मिल रहा है कि टू बिलीव that. अब इस क्लू से आप ये समझ पा रहे हैं कि कुछ भी हो जाए लेकिन किसी भी सेंटेंस के लास्ट में दैट नहीं आएगा। मतलब अभी सेंटेंस आपको देखने में नहीं लग रहा है, अधूरा है। टू बी बिलीव that, अब इसके बाद कुछ ना कुछ तो होगा दैट के बाद। तो जिस क्वेश्चन में भी क्यू लास्ट में होगा वो ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो ये ऑप्शन नंबर ए गलत हो गया। ठीक, इसमें इसी तरह से एलिमिनेट करते हैं, ऑप्शंस को कम करते जाते हैं और लास्ट में जो बचता है वह सही होता है। ये एक तरीका होता है। अब देखिए, अब एक बात जो है यहाँ पर आपको समझ में आ रही हो कि फुलिश के बाद ऑफ नहीं आएगा, ठीक है, और जो पी से शुरुआत होगा वो भी गलत हो जाएगा। तीसरी बात यह है कि क्योंकि फुलिश, अ, सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट के बाद, अ, विल नहीं आएगा। यहाँ पर जिसे फुलिश सब्जेक्ट नहीं है, it is foolish, तो इसके बाद विल भी नहीं आएगा, है ना। इसके बाद क्या, इसके बाद विल भी नहीं आएगा क्योंकि फुलिश यहाँ पर सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर देखना है, एक और चीज़ आपको देखना है कि it is foolish, it is foolish के बाद To believe, it is foolish to believe that, ये वाला सही है ना। उसके बाद the uses of nuclear weapons, हमने आपको शुरू में बताया कि ये क्यू लास्ट में नहीं आएगा, तो ये दोनों ऑप्शन तो ऐसे ही कटे हुए थे। अब इन्हीं दोनों को देखना था, तो अगर एस वाले को देखते हैं फुलिश द यूज, ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अब बी वाला जब आपको लग रहा है कि सही होगा तो आइए इसको एक बार सेट करके देखते हैं। इट इज़ फुलिश के बाद Q, to believe that, it is foolish to believe that, बिल्कुल सही है। अब दैट के बाद क्या है, एस वाला, believe that the use of nuclear weapons will result in victory of those who possess them, तो ये बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी सही है। ठीक है, तो इसमें थोड़ा सा वक्त लगेगा हमको समझाने में, क्योंकि कई सारे क्लू मैं आपको बताता रहूँगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें भी सही है। आइए अगले क्वेश्चन में, जब तीन, तीन चार क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे ना हमारे साथ, तो बिल्कुल आपको करने आ जाएगा। ये है आई है, I once had, I once had के बाद देखिए अब इसमें क्लू ढूंढना शुरू करते हैं हम लोग। क्लू देखेंगे जब सभी ऑप्शंस को पढ़ेंगे आप, अ, तो आपको समझ में आएगा क्या हो सकता है। देखिए एक तो बात है, अ, for the last past four years, ये जो है ये किसी भी सेंटेंस के लास्ट में ये लाइन आ सकती है, आ सकती है ना, फॉर the last four years आ सकती है। एक क्लू आपको मिला। अभी थोड़ा सा आपको वक्त लगेगा सीखने में, करने में। जब आप इस चीज़ प्रक्रिया को प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप सेकेंडों में कर लेंगे, हम सेकेंडों में इसको सॉल्व कर लेते हैं। ठीक, अब देखिए, अब यहाँ से अब एक और चीज़ देख सकते हैं, अ क्लाइंट हु सोड, हेड के बाद एवरी मॉर्निंग नहीं आएगा, तो यहाँ पर, अ, पी से भी जो ऑप्शन शुरू होगा वो गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन ए तो नहीं होगा, पी से शुरू हो रहा है। हैड एवरी मॉर्निंग नहीं, वंस हैड एवरी मॉर्निंग नहीं होगा, हैड सी होगा। ठीक है, अब ये भी नहीं होगा, हैड के बाद सी कैसे होगा, क्योंकि, अ, हेल्पिंग वर्ब के बाद सीधे सब्जेक्ट तो नहीं होगा, जो एस से शुरू है वो भी नहीं होगा। ठीक है, तो ये दोनों ऑप्शन डिलीट हो गए आपका। अ, हैड फॉर द लास्ट ये भी नहीं होगा, क्योंकि ये लाइन लास्ट में आने की संभावना है, तो ये भी नहीं होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो सकता है। आइए बी को एक बार देखते हैं मिला करके। आई वंस हैड, उसके बाद a client who swore, she had a headache every morning, she had a headache every morning, ये लाइन देखिए एकदम सटीक बैठ रहा है। फॉर द पास्ट फोर ईयर, ये लाइन बिल्कुल सही है ना, ऑप्शन बी सही होगा। ठीक है, ऑप्शन बी। इसमें हिंदी भी जानने की ज़रूरत नहीं कि सर ये जो पूरा सेंटेंस मिला करके कह रहा है उसका हिंदी क्या है। आप हिंदी के चक्कर में पढ़ेंगे तो थोड़ा सा और आपके लिए कठिन हो जाएगा, है ना, क्योंकि आप जब भी पढ़ते हैं इंग्लिश तो उसको हिंदी समझने में आपको प्रॉब्लम होती है। I know इस, मैं जानता हूँ इस बात को। अगला बताइए, पीपल न्यू। अब इसमें आपको क्लू देखना है कि, अ, किस तरीके से चीज़ें सही हो सकती हैं।
बताइए बताइए फटाफट। अच्छा एक चीज़ देखिए, एक इसमें आप क्लू आप ढूंढिए, किसी भी सेंटेंस के लास्ट में ये पी वाला नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सर यहाँ पर देखिए देम सेल के बाद कॉमा लगाया हुआ है ना, आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉमा लगा हुआ है। तो अब किसी भी सेंटेंस के लास्ट में कॉमा लगा के नहीं छोड़ेंगे, तो जिसके लास्ट में भी पी आएगा वो, वो गलत होगा, मतलब पी वाला तो सही नहीं हो सकता है। तो पी किसी के लास्ट में नहीं है, संजोग ये सही है, लेकिन जब ये लास्ट में नहीं है तो ये, अ, कोई भी ऑप्शन इसमें से एलिमिनेट अभी इस नियम पर नहीं कर सकते। एक क्लू ये मिला, लेकिन ये हमारा क्लू सक्सेस नहीं हुआ क्योंकि किसी के लास्ट में भी पी नहीं है, तो वो वाला ऑप्शन हम हटा देते अगर रहता तो। आइए दूसरे क्लू के बारे में देखते हैं। अब देखिए, आपने अगर मूवी वगैरह देखते होंगे तो आप जानते होंगे, या टम्बैको वगैरह पर लिखा रहता है, tobacco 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 is injurious to the health. बात समझिएगा, फिर से मैं समझा रहा हूँ, tobacco is injurious to the health मतलब कि क्यू के बाद तुरंत एस आएगा, क्यू के तुरंत बाद एस आएगा, क्योंकि tobacco is injurious to health, ये लाइन सटीक है ना। टम्बैको कौन सा, कौन चीज़ इंजूरियस टू हेल्थ है, तो वह है टम्बैको। तो ऑप्शन मतलब क्यू के बाद तुरंत एस आएगा। किसी ऐसा, कोई ऐसा ऑप्शन है जिसमें क्यू के तुरंत बाद एस है? देखिए, देखिए फटाफट, किसी में है ऐसा क्यू के तुरंत बाद एस? ऑप्शन नंबर डी में आप देख सकते हैं क्यू के तुरंत बाद एस है ना, बाकी किसी में शायद नहीं है, तो ऑप्शन डी ही सही होगा क्योंकि ये लाइन बिल्कुल सुटेबल है, ऑप्शन डी सही होगा। ठीक है, आइए एक बार मिलाते हैं डी को। पीपल न्यू, उसके बाद that smoking tobacco, tobacco is injurious to health, not only of the smoke themselves but also of their companions. बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी सही है। ठीक, बात समझ में आई? छोटा छोटा क्लू पकड़ के आप एकदम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आइए, जो जो मैंने अभी क्लू आपको दो तीन थे बताया पकड़ने का तरीका, उस, उसको लागू करिए इस क्वेश्चन पर। ही हैड, अब बताइए इसमें से क्या सही हो सकता है? Finished his lunch hardly, he had hardly, क्या होगा? एक चीज तो आपको यहाँ पर क्लू दिखाई दे रहा होगा कि someone knocked at the door, इस लाइन के बाद ये वाला लाइन आएगा। ठीक है, नॉक मतलब खटखटाना होता है, समवन मतलब कोई, एट द डोर दरवाजे पर कोई खटखटाया, सेकेंड फॉर्म है नॉक्ड, तो नॉक्ड मतलब खटखटाना होता है। तो अब एस के तुरंत बाद आर आएगा, ठीक है, एस के तुरंत बाद आर आएगा। कोई है ऐसा ऑप्शन जिसमें एस के तुरंत बाद आर आया हुआ है? एस के तुरंत बाद आर, यस आर, ये देखिए ऑप्शन सी, ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा यहाँ पर। ठीक है, आइए इसको एक बार मिला लेते हैं कि एग्जैक्टली सही है कि नहीं। He had Hardly finished his lunch when someone knocked at the door. बिल्कुल सही है, मज़ा आ गया, समझ में आ गया। थोड़ा सा ध्यान लगाइए, फोकस कीजिए, समझ में आएगा, एकदम जहर ट्रिक है डियर स्टूडेंट। चलिए एक और आपको प्रैक्टिस करने के लिए देते हैं। इसमें आप बताइए, ये थोड़ा सा बड़ा है, आपको लगेगा कि सर बहुत बड़ा, आपने तो इजी इजी समझाया, अब ये बड़ा वाला सॉल्व करके दिखाइए, हमको समझा करके दिखाइए, हम नहीं समझेंगे, हम उतारू हैं कि हम नहीं समझेंगे, लेकिन आप समझा के दिखाइए। चलिए भाई, चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं हम और आपको समझाएंगे। मिस्टर सक्सेना, अब बताइए, इसमें छोटा सा क्लू देखेंगे और क्वेश्चन धाएं से उड़ जाएगा। अब देखिए, आ, आप देख रहे हैं ऑप्शन कि दोज है ना इस लाइन में, दोज के बाद हु आएगा, मतलब दोज मतलब वे, कौन, हु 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 मतलब कौन, वे, दोज मतलब वे, मतलब कौन के बाद वे। तो those who had read this book, those who had read this book, बस यही क्लू काफ़ी है। अब मिलाएंगे, ये लाइन सटीक बैठ रहा है ना, तो पी के तुरंत बाद क्यू किस ऑप्शन में है, पी के तुरंत बाद क्यू किस ऑप्शन में है, पी के तुरंत बाद क्यू। अच्छा तो ये इसमें तो नहीं है, पी के तुरंत बाद क्यू, अच्छा इसमें भी है, खैर कोई बात नहीं, इसको रखते हैं सेव, ये हटा देते हैं। अब इसमें भी है, अच्छा ये जो पी से शुरू है तो मिस्टर सक्सेना वॉज के बाद क्यू, क्यू, उसके बाद R S, death general public, ये नहीं होगा, ऑप्शन ए वाला भी गलत है। अब बचता है दो ऑप्शन। अब ये दोनों ऑप्शन में पी के तुरंत बाद क्यू इसमें भी है और इसमें भी है। अब आइए देखते हैं, तो पहले बी वाले को मिला करके देख लें कि एग्जैक्टली यही सही हो रहा है कि दूसरा होता है। मिस्टर सक्सेना आर क्या है, टिल his, नहीं नहीं नहीं, मिस्टर सक्सेना के बाद टिल तुरंत नहीं आएगा, ये कहीं लास्ट में जा करके सेट होगा, तो ऑप्शन बी को भी हटा देते हैं। अब ऑप्शन डी को चेंज चेक करते हैं कि क्या ये सही है या नहीं सही है। ठीक है, ऑप्शन डी को देखते हैं मिला करके, घबराइए मत, सीख के जाएंगे आप यहाँ से। Mister Saxena, mister Saxena thought not popular was the general public was, general public was. अब देखिए ये जो पब्लिक के बाद तुरंत वॉज आया है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, ये जो वॉज आ रहा है ना वो मिस्टर सक्सेना के लिए है। क्यों? क्योंकि वॉज अ प्रोफाउंड स्कॉलर, तो जो जो स्कॉलर है वो सक्सेना है ना कि पब्लिक है, तो ये वॉज जो है सक्सेना के लिए आई, पब्लिक के बाद तुरंत वॉज आ गया तो आप घबराएंगे नहीं, ठीक सही है। Who was held in high esteem by all these, उसके बाद क्यू These who read this book and visited him regularly, ठीक है, टिल हिज अनटाइमली डेथ, बिल्कुल सही बैठ रहा है, ऑप्शन डी सही होगा। ठीक है, सही आ गया, समझ में आ गया ना, ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। तो आप ईमानदारी से कमेंट करके बताइएगा कि आपको समझ में आया, और इसी प्रकार से आप खुद जो भी PQRS की आपके पास होगा उसका प्रैक्टिस कीजिए। जैसा जैसा मैंने क्लू बताया वैसे वैसे ऑप्शंस को चेक कर करके एलिमिनेट करके आप सॉल्व करते हैं। आपको अगर ये वीडियो अगर थोड़ा भी समझ में आया होगा और आप हमको थैंक यू कहना चाहते हैं तो आप Instagram पर हमें ज़रूर फॉलो कर सकते हैं, धन्यवाद दे सकते हैं वहाँ पर, और हमें वहाँ फॉलो कर सकते हैं, ताकि अगर कभी हम लाइव भी आएँ बीच में कोई भी नोटिस हो या इन्फॉर्मेशन हो आपके एयरफोर्स के एग्ज़ाम के हिसाब से, तो अगर लाइव आकर बताना हो तो तुरंत हम Instagram पे लाइव आया करते हैं, वहाँ पर आपको बता देंगे। द Sudheer Pandey सर्च करिएगा Instagram पे और हमें फॉलो कर लीजिएगा। अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाएगा ऐसे ही हेल्प करते रहेंगे। ठीक है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।